Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से एक ब्लॉग लाई हूँ हैंकी के साथ। तो बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो है ये। उसी वाले वीडियो पे मुझे बहुत रिक्वेस्ट आई थी कि आप दोबारा से Hanky Tuck करके व्लॉग कीजिए। और ये सॉफ्ट वाला हैंकी है मेरा, देख सकते हो आप, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत मस्त है। तो मैं आज इस हैंकी के साथ व्लॉग करूँगी। उस दिन मैंने कॉटन के हैंकी के साथ व्लॉग करा था और अपना रूटीन दिखाया था। मॉर्निंग टू आफ्टरनून तक का रूटीन था। बट आज देखेंगे क्या क्या होता है क्या क्या नहीं, because अभी तो मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग से ही मेरा जो काम है वो शुरू हो जाता है। तो मैंने नहा धो के मैं रेडी हो चुकी हूँ और मैंने आज लिपस्टिक लगाई है ऑरेंज वाली। बताइएगा कि मुझे सूट कर रही है या नहीं। ये देखिए, तो मैंने ऑरेंज कलर फर्स्ट बार ट्राई किया है आज। और अभी हम चाय बनाएंगे, चाय में खाएंगे बिस्किट, बट मुझे बिस्किट अच्छे नहीं लगते हैं तो मैं ना आ, मैं शंकर पाड़े जो आते हैं वो वाले खाऊंगी। और चाय मैं अभी बनाने ही वाली थी, बट मैंने सोचा चलो वीडियो का जो ये है शुरुआत है वो कर देते हैं, गुड मॉर्निंग बोल देते हैं अपने फ्रेंड्स को। तो मैंने अभी जस्ट नहाया है, तो मैं अपने हाथों का ना थोड़ा बॉडी लोशन लगा लूँ। और ये बॉडी लोशन पतंजलि का है, आप देख सकते हो। मैं हम पतंजलि के ही प्रोडक्ट आजकल यूज कर रहे हैं, तो पतंजलि का है ये। तो मैं आ, सिर्फ ना अपने हैंड्स पर ही अप्लाई करती हूँ, अपने फेस पर नहीं अप्लाई करती बॉडी लोशन को। तो चलिए फिर अभी करते हैं अपना काम। और आज के वीडियो में क्या-क्या होने वाला है क्या-क्या नहीं देखेंगे। तो मेरा तो अभी सब कुछ काम पड़ा है, बिछाना भी उठाना बाकी है। आप देख सकते हो बेड ना पूरा बिखरा पड़ा है क्योंकि उसके जो गद्दे हैं वो नीचे पड़े हुए हैं यहाँ पर। तो चलिए फिर मैंने लगा लिया है।
बॉडी लोशन लग चुका है, तो अभी Hanky Tuck कर लेंगे, Hanky Tuck करेंगे। चलो Hanky Tuck करके काम करना ना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि उसे वो निकल ना जाए इसका हमें ध्यान रखना होता है। चलिए फिर करते हैं काम।
तो यहाँ पर मैं अपना जो बिछाना है और उसका मैं तय कर लूँगी और गद्दे वगैरह जो है ना वो रख दूँगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर राज जो है एक एक गोदड़ी करके खींच रहा था और मैं उससे एक एक करके ले रही थी, फिर भी वो इतनी मतलब ये कर रहा था। और इतना समय हो गया फिर भी उठने का नाम नहीं लेते हैं बच्चे। तो यहाँ पर मैं सब समेट रही हूँ, आप देख ही सकते हो। और गद्दे का जो कवर है ना वो थोड़ा सा गंदा हो रखा था, तो मुझे लगा चलो इसे वॉश कर लेते हैं, तो मैंने निकाल लिया था, आप देख ही सकते हो।
तो ये वाइट कलर का है तो ज़्यादा ही गंदा हो जाता है, इसे वॉश कर लिया और फिर मैंने करने लिया, सॉरी निकाल लिया वॉश करने के लिए और फिर मैंने जो है ना अपना जो बेड है वो सेट कर दिया। चलो अभी दिया बाती के लिए लेने जाएंगे फूल। तो ये है हमारा डोर। चलिए, तो यहाँ पर मेरे आंगन में ही फ्लावर लगे हुए हैं कनेर के। तो जैसे गुलाब का फूल होता है ना, लाइक उसी काइंड ऑफ का ये कनेर का फूल होता है, बहुत मस्त लगता है। और हमने ये छोटा सा पौधा लगाया था बारिश के टाइम में, तो देखिए कितना बड़ा हो गया है। और इधर की साइड में ये इसे क्या बोलते हैं ये तो मुझे नहीं पता, पर हमारे यहाँ पर ना इसे आ, अभी मुझे वो भी नहीं याद है इसे कौन सा वाला फूल बोलते हैं। हाँ, तो इसे ना चांदनी का फूल बोलते हैं। हाँ जी, चांदनी का फूल। तो ये देखिए ये चांदनी का फूल है वाइट वाला, और ये कनेर का। तो आज लंच में ना आ, मैंने चने भिगो के रखे हैं, इसकी सब्जी बनाने वाली हूँ और दाल चावल भी बनाएंगे क्योंकि हमारा कल फास्ट था। तो महाराष्ट्र में होता है कि फास्ट खोलने के लिए ना, मतलब पारना बोलते हैं हम, तो कल फास्ट था तो उसका पारना आज है, तो उसके लिए ये चने भिगोए हैं मैंने। तो इनको मैं अभी रख देती हूँ बॉईल करने के लिए, अच्छे से वॉश करके। दो तीन पानी वॉश कर लिए हैं मैंने और रख दूँगी अभी बॉईल करने के लिए। तुरंत ही हो जाते हैं, कोई जल्द देर नहीं लगती है। तो बॉईल करते समय हमें थोड़ा सा ना नमक डाल देना होता है इसमें, ताकि बच्चे भी खा सके। तो मैंने डाल दिया है इसके अंदर नमक, और ये देखिए यहाँ पर है। तो अभी मैं ना अपने ये जो भगवान जी है उनको थोड़ा सा वॉश कर लूँ। चलिए तो फिर तो मैं मॉर्निंग में अपने जो भगवान जी हैं ना उनको अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। हर रोज़ नहीं करती हूँ, बट पंद्रह दिन में या तो फिर महीने में एक बार जो है डीप क्लीन कर लेती हूँ। वैसे तो रोज़ रोज़ वॉश करते ही है, उनको नहलाते ही है, तो बस यही था। और बच्चे ना बड़े जिद कर रहे थे, मम्मी जल्दी से चाय बनाओ चाय बनाओ। तो मैं दूसरे दूसरे काम में ही लग जाती थी। तो यहाँ पर मैं ना सोफ़े क्लीन करने लग गई, क्योंकि मेरे हबी ने बोल दिया कि बहुत दिन हो गए आपने सोफ़ा क्लीन नहीं करा है, तो सोफ़े क्लीन कर लो।
तो मैं सोफ़ा क्लीन कर रही थी, साथ ही साथ यहाँ पर जो मेरी विंडो है उसे भी क्लीन कर रही थी। और हमारा घर जो है ना रोड के नज़दीक आ जाता है तो इस वजह से ना ज़्यादा ही डस्ट हो जाता है। दो या तीन दिन अगर कोई साफ़ सफाई ना करो ना तो ऐसे लगता है कि पंद्रह दिन से या तो फिर महीने भर से कुछ साफ़ सफाई मतलब क्लीनिंग करी ही नहीं है तो ऐसा हो हो जाता है। तो आप देख सकते हो मैं जो हमारे सोफ़े हैं ना उन उनको बहुत ही डीपली क्लीन कर रही थी बहुत अच्छी तरीके से। और बच्चों से नहीं होता है ये सारा कुछ मैनेज। तो उन्होंने राज को और खुशी को बोला था ये काम, बट मैंने सोचा चलो मैं ही कर लेती हूँ और बाद में जो है चाय रख देंगे, क्योंकि उन्होंने ब्रश भी नहीं करा था। और यहाँ पर मैंने एक नया पौधा लगाया है मनी प्लांट का, तो आप देख सकते हो मैंने अपनी जो विंडो है ना वहाँ पर एक ग्लास में छोटा सा पौधा लगाया है। इसे बीस एक दिन हो चुके होंगे, तो ये अच्छा खासा ग्रो कर रहा है। और यहाँ पर बच्चों को मैंने चाय दे दी है और खुशी लड़ रही थी राज से, क्योंकि उसे स्टूल चाहिए था, टेबल बड़ा वाला। और ये है मेरी चाय, तो मैं शंकर पाड़े के साथ खाने वाली हूँ, चाय पीने वाली हूँ और बाकी जो है खाने वाली हूँ। तो आइए आप लोग भी चाय पी लीजिए मेरे साथ। तो ये देखिए यहाँ पर मैं चाय पी रही थी और यहाँ पर हमारे जो भगवान जी हैं ना वो क्लीन हो चुके हैं, सूख चुके हैं अच्छे से। तो मैंने जो है उनको लेके आई हूँ मंदिर के पास, हमारे देवहारा बोलते हैं हम, तो देवारे के पास लाई हूँ और उनको अच्छे से मैं उनकी जगह पर रख दूँगी, स्थापित कर दूँगी। और मैं ना सब कुछ रेडी करके देती हूँ मेरे हबी को, मतलब कि दिया बाती का जो दिया बाती से पहले जो तैयारी होती है ना वो सब कुछ करके देना होता है। और फिर बाद में मेरे हबी जो है पूजा करते हैं, पहले मैं करती हूँ फिर वो करते हैं। तो हम दोनों ही हमारे घर के भगवान जी की पूजा करते हैं और अच्छा लगता है मॉर्निंग के टाइम में ये सारा कुछ काम करना। और भगवान जी की कृपा से आ, सब कुछ ठीक ही होता है। तो इसलिए ना हमें मॉर्निंग में भगवान जी की मतलब पूजा करनी ही करनी चाहिए। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से अपने भगवान जी को फूल अर्पित कर रही थी। और उसके बाद जो है बच्चों ने ना चाय वगैरह गिरा दिया था थोड़ा, तो मेरा क्लीनिंग तो हो चुका था, बट मैंने दोबारा से यहाँ पर पोछा लगा लिया था। और चाय पीते हैं तो फिर डेफिनेटली मतलब कुछ ना कुछ तो गिरता ही गिरता है ना। तो उसके बाद मैं कपड़े वॉश करने गई थी और उसके बाद जो है ना मैं आ गई थी किचन के अंदर। और किचन में आने के बाद यहाँ पर राज ने जो है जो बॉईल किए हुए चने थे ना उनको तवे पे थोड़ा सा फ्राई किया था खाने के लिए। तो मैंने मेरे लिए भी थोड़ा बचाया था, तो मैं वही खा रही थी। तो मैं यहाँ पर कुकर में दाल चढ़ा दूँगी। तो आज हमारा ना कल फास्ट था एकादशी का, तो हमारे यहाँ पर महाराष्ट्र में होता है। महाराष्ट्र में फास्ट खोलने के लिए करते हैं दाल चावल शीरा वगैरह करते हैं, मतलब कि प्रसाद।
तो वही है आज खाने में। तो मैं तो कुछ शेयर नहीं करूँगी because ना मैं बहुत बारी अपनी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ आप लोगों के साथ। तो यहाँ पर मैं जब तक मेरी दाल पकती है तब तक दाल को फ्रा तड़का देने के लिए जो चीज़ें लगती है, जो तैयारी होती है वो कर लूँगी, क्योंकि साथ ही साथ हमारा ये भी काम हो जाएगा। और मुझे ना जल्दी जल्दी काम करना पसंद है, ज़्यादा समय लगाना मुझे अच्छा नहीं लगता, तो मैं स्पेशल स्पेशल कुछ भी नहीं करती हूँ। तो ऐसे ही हम अपना जो टाइम है ना वो बचा सकते हैं। एक तरफ हमारी दाल होती है तब तक हम दाल की आ, मतलब फ्राई करने के लिए तैयारी कर लेते हैं। फिर ये हमारी दाल जो है ना बॉईल हो चुकी है और अभी मैं इसको तड़का लगा दूँगी। और तड़का मेरा इतना ज़्यादा ये नहीं है तामझाम वाला, तो बहुत सिंपल तरीके से तड़का होता है। बस ऑयल डाल दो, ऑयल में राई जीरे का तड़का, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, अदरक लहसुन का पेस्ट और टमाटर, बस यही होता है मेरा दाल में। मैं ज़्यादा मसाले वाला दाल नहीं बनाती हूँ because मेरे बच्चे छोटे हैं तो उनको ज़्यादा स्पाइसी खाना अच्छा नहीं लगता है इस वजह से। और समय अगर हम बचाएंगे ना तो हमारा ही काम जो है ना जल्दी जल्दी होगा। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही दाल डाली तो वैसे ही गैस पर जो है ना पूरी गिर गई थी, क्योंकि वो ज़्यादा ही नीचे से ये था ना गैस का फ्लेम जो है ना ज़्यादा ही ये था, तो इस वजह से। और मैंने हल्दी वगैरह डाल के अच्छे से अपने जो दाल है उसको ये कर लिया है। फिर ये देखिए हमारा पूरा खाना, मैं आपको पूरा लंच नहीं दिखा पाई क्योंकि वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाता है फिर। तो ये देखिए ये है आज का हमारा खाना। आइए आप लोग भी खाना खा लीजिए हमारे साथ। ये है चने की सब्जी, काले जो चने होते हैं ना, तो ये गावरानी चने हमारे खेत के ही है, मेरी मम्मी ने दिए हैं। पापड़ है, कुरडई है, ये मिर्ची की भजी, सादी भजी, ये चपाती, दाल है, राइस है और ये है प्रसाद, शीरा बोलते हैं हम महाराष्ट्र में। तो ये है हमारा एकादशी स्पेशल लंच। आइए आप लोग भी खाना खा लीजिए। और यहाँ पर खाना खाते खाते हमारी बहुत ही ज़्यादा मस्ती चल रही थी। तो मैं जब खाना खा रही थी और मैं जब सबको मतलब वीडियो में ले रही थी ना, दिखा रही थी ना, तो आ, सब मेरी तरफ देख के हंस रहे थे। और फिर मैंने जब मिर्ची खाई तो खुशी भी आ कर रही थी, खुशी बोल रही थी मम्मा मुझे भी खानी है मिर्ची। तो मैंने उसे एक दी थी, तो मैंने बोला आप अपने प्लेट में से खाओ। और मैंने जब उसके तरफ हाथ बढ़ाया ना, चलो मेरे मेरे पास में यहाँ से कैमरे में आपको मिर्ची खिलाती हूँ, आप यहाँ से खाओ। तो साथ ही साथ राज के पापा को भी शौक़ हो गया खाने का मेरे हाथ से, उन्होंने बोला मुझे भी खिलाओ। और उसके साथ फिर आ, उनके साथ फिर जो है ना राज ने भी आ, कहा कि मुझे भी खिलाओ। और वो तो मिर्ची खाते नहीं हैं, फिर भी बोलने लग गए कि मुझे भी खिलाओ। तो बस यही फ़नी वाला हमारा लंच चालू था। मतलब लंच के टाइम में बहुत फ़नी मोमेंट हो चुका था हमारा। और ये देखिए यहाँ पर हमारा जो है ना मजाक चालू है। तो आइए आप लोग भी हमारे साथ शामिल हो जाइए। तो आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब डेफिनेटली कर दीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।